Hello and welcome to my IGNOU solutions and आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं MPA 16 के Solved Assignment. ये विकेन्द्रीकरण और स्थानीय शासन के Solved Assignment है जिनका सेशन है 2021। ये लेटेस्ट असाइनमेंट हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके कोई भी चार्जेस नहीं देने। जी हाँ, यहाँ पे जस्ट आपको ये पूरी वीडियो देखनी है टिल द एंड एंड आपको ये असाइनमेंट जो है फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। अब यहाँ पे मैं एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगी, जिन भी स्टूडेंट्स ने जून जुलाई 2020 में अपना एडमिशन लिया था, ये असाइनमेंट उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है। यानी कई सारे स्टूडेंट्स हमारे कंफ्यूज थे कि भाई हमें कौन से सेशन का असाइनमेंट बनाना है, क्या 2021 के लिए कोई नए असाइनमेंट्स आएंगे या यही असाइनमेंट हमारे लिए एलिजिबल है। तो मैं आपको यही बताऊंगी। देखिए, IGNOU ने क्या किया था, अपनी डेट जो है एक्सटेंड कर दी थी दिसंबर तक, और एक्चुअली में उसकी जो डेट है एक्सटेंड होते होते पूरे सेशन ले गई थी। तो मैं आपको यही बताऊंगी, जो एडमिशन की डेट थी, जिसने भी अपना जुलाई जून से लेके दिसंबर तक एडमिशन लिया उनका जुलाई ही सेशन है, और जिन्होंने भी अपना एडमिशन लिया है उनका सबमिशन डेट 21 मार्च 2021 है। तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है और ये काफ़ी सिंपल है। तो मैं आपको यहाँ पे free of cost solved assignment देने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आ, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो do the subscribe, press the bell icon so that you can get the latest update of our all the videos. And या don't forget to comment about the next videos कि आपको किस टॉपिक पे चाहिए और क्या आपको आ, कैसा लगा आपको ये वीडियो, क्योंकि ये जो वीडियोस हम लेकर आए हैं MPA 16 की, ये भी हम स्टूडेंट्स की ही डिमांड पर लेकर आए। So just keep on watching. चलिए हम आ चुके हैं अपने असाइनमेंट के स्क्रीन पर। ये हमारा MPA 16 का असाइनमेंट है, विकेंद्रीकरण और स्थानीय शासन। यहाँ पे हमारे पास इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप बिल्कुल भी ना भूलें। पढ़, इन पॉइंट्स को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। कई बार स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा मिस्टेक कर जाते हैं, आपको 10 क्वेश्चन दिए होते हैं लेकिन उसमें से 5 ही अटैम्प्ट करने होते हैं, लेकिन स्टूडेंट्स पूरे के पूरे 10 अटैम्प्ट कर लेते हैं। तो ऐसा नहीं करना। आपको ये जो सेक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें करीबन 2 भागों में आपका जो है पूरा क्वेश्चन पेपर डिवाइड है और इन दोनों भागों में से आपको टोटल 5 ही क्वेश्चन करने हैं। यानी आपको किसी भी भाग में से 3 या किसी भाग में से 2 ऐसे क्वेश्चन उठा के टोटल 5 अटेम्प्ट करने हैं। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर 500 शब्दों में देना है। जी हाँ, कई बार स्टूडेंट्स ये भी सोचते हैं कि भाई हम ज़्यादा लिखेंगे तो ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। देखिए यहाँ पे आपको IGNOU के टीचर्स के द्वारा ये असाइनमेंट बनाए गए हैं और दिए गए हैं, तो वो लोग ये बिल्कुल चाहते हैं कि वो जो कंटेंट देखें असाइनमेंट में वो बहुत बढ़िया कंटेंट होना चाहिए। सबसे पहली बात है आपका खुद का एनालाइजमेंट होना चाहिए, खुद की राइटिंग होनी चाहिए, और दूसरी बात यह है कि आपके खुद के शब्द होने चाहिए। जैसे ये नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा कंटेंट लिखना है, आपको उतना ही कंटेंट लिखना है जितना उसमें पूछा गया है। तो चलिए अब हम अपने आंसर्स को शुरू करते हैं।
तो ये हमारा भाग वन है। प्रश्न पहला है हमारा, समकालीन व्यवस्था में राजनीतिक और प्रशासनिक विकेंद्रीकरण की व्याख्या कीजिए। तो इसमें आपको समकालीन व्यवस्था के बारे में बताना है जो राजनीति और प्रशासनिक विकेंद्रीकरण की चल रही है। तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, इसको वीडियो को पॉज करके आप आंसर लिख सकते हैं। नेक्स्ट दूसरा प्रश्न आता है हमारा, विकेंद्रीकरण के सामाजिक आर्थिक घातक को उजागर कीजिए तथा उसे सुदृढ़ बनाने के आवश्यक उपाय सुझाइए। तो यहाँ पे आपको सामाजिक आर्थिक घातक को उजागर करना है विकेंद्रीकरण के, और उनको ही आपको, उनके लिए आपको उपाय बताने हैं। तो ये आप वीडियो को पॉज करके आपके आंसर लिख सकते हैं। तो नेक्स्ट हमारा प्रश्न आता है, शिक्षा के क्षेत्र में स्थानीय प्राधिकरणों और विशिष्ट कार्य अभिकरणों के बीच भागीदारी का परीक्षण कीजिए। तो शिक्षा के क्षेत्र में आपको यहाँ पे बताना है और अच्छे से इसको एनालाइज करना है। आप देख सकते हैं काफी अच्छे से ये बताया गया है। इसके अलावा हमारा भाग दो शुरू हो जाता है, जिसका हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन है, तिहत्तरवें संशोधन, जो तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन था उसकी विशेषताएं बतानी है और उसके अधिनियम पर आपको उसकी जो टिप्पणी उस पर चर्चा करनी है। तो ये आपका पहले इसमें पता होना चाहिए कि तिहत्तरवां संवैधानिक, तो आपको ये पता होना चाहिए तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन क्या था और कब पारित हुआ था और उसके बारे में उसकी विशेषताएं। ओके, तो ये इस तरीके से थोड़ा पूरा एनालाइज करके आपको बताया गया। देन सातवां प्रश्न है आपका, विकास योजना के मूलाधार का वर्णन कीजिए तथा शहरी योजनाओं के जटिल मुद्दों को उजागर कीजिए। तो यहाँ पे योजना के बारे में बताना है आपको। एंड यहाँ तक आपका जो ये आंसर है, इसका मतलब क्या है कि इसमें आपको अंतर करना है। तो मतलब आपकी जो योजनाएं होती हैं उसमें आपको शहरी, यानी कि शहरी योजना में और विकास योजना, जो हमारे मूलाधार विकास योजनाएं होती हैं और शहरी योजना के जो जटिल मुद्दे हैं उनको उजागर करना है। तो यहाँ तक के लिए हमारा ये आंसर फिनिश होता है और हमारा इसी के साथ ये असाइनमेंट भी फिनिश होता है। आई होप आपको ये असाइनमेंट में सारी चीज़ें डिटेल में समझ में आई होंगी और पॉज करके आप अपना आंसर लिख सकते हैं। मेरा ओपिनियन आपसे यही रहेगा कि आप अपने कंटेंट को बनाएं और इससे आप रेफरेंस ले सकते हैं। ये एक रेफरेंस मटेरियल है। ओके, ये जो असाइनमेंट्स है ये रेफरेंस मटेरियल, आप इसे रेफरेंस लीजिए, अपने पॉइंट्स में लिखिए और कोशिश हो कि आप अपनी राइटिंग में लिखें या जिससे भी आप अगर असाइनमेंट करवाएंगे या जिससे भी आप बोलेंगे तो उनसे भी आप सिंगल हैंड राइटिंग का ही यूज़ करवाएं। कई बार ऐसा होता है स्टूडेंट क्या है अलग अलग हैंड राइटिंग यूज़ करते हैं अपने असाइनमेंट में, तो ऐसा नहीं करना है। एंड यूज़ कीजिए अपने पॉइंट्स और इसमें से आप रेफरेंस लीजिए। तो यहाँ तक के लिए ये वीडियो हमारा यहीं फिनिश होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till now thank you for watching.